राष्ट्रभक्तों की पार्टी है कि देश के गद्दारों की पार्टी है जिन बलात्कारियों के संपर्क में देश का प्रधानमंत्री हो, जिन बलात्कारियों के संपर्क में उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री हो, जिन बलात्कारियों के संपर्क में देश की महिला बाल विकास मंत्री हो, श्रीमती स्मृति ईरानी, इनकी जमानत भी हो जाएगी, ये स्वतंत्र होकर फिर दोबारा बलात्कार करेंगे। जितना ये सरकार शोषण करेगी, जनता उन्हीं का गुणगान करेगी। इस देश की मरी हुई, सोई हुई जनता, इस देश के नागरिक को चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। आज उसकी बेटी के साथ हुआ, कल तुम्हारी बेटियों के साथ ही भाजपाई, यही आरएसएस वाले बलात्कार करेंगे। अरे सब बलात्कारियों को गोली मार देनी चाहिए और जनता खुद इनका वध करे। और देश का ये ब्राह्मण समाज जो है नपुंसक बना हुआ देख रहा है।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से B H U I I T की घटना सामने आई है, एक लड़की के साथ तीन लड़कों ने गैंग रेप किया और उसके पहले ही हफ्ते में उस लड़की ने आरोपियों की पहचान कर ली, लेकिन उसके बाद भी उन आरोपियों पे कार्रवाई नहीं की गई। उसके बाद अब दो महीने बाद अब उन आरोपियों को पकड़ा गया है और पता ये लगाया जा रहा है कि जो तीन आरोपी थे वो भाजपा के IT cell में काम करते थे। तो इसी पूरी जो घटना पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जयप्रकाश चतुर्वेदी जी। सर, क्या कहेंगे, ये पूरी घटना में दो महीने का समय लिया गया है और BJP के IT cell में काम करने वाले छात्र बताए जा रहे हैं ये।
क्यों ना भाजपा को भारतीय बलात्कारी जनता पार्टी बोला जाए। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि क्यों ना भारतीय जनता पार्टी को भारतीय बलात्कारी जनता पार्टी बोला जाए, क्योंकि इनमें रेपिस्टों की, इनके वहाँ बलात्कारियों की, इनके वहाँ देशद्रोहियों की, इनके वहाँ अपराधियों की कोई कमी नहीं है। आपने सरेआम देखा मणिपुर की घटना, आप लोगों को याद है। देश का प्रधानमंत्री मणिपुर के ऊपर एक भी शब्द बोलने को तैयार नहीं है। जो हमारी रेसलर बेटियां थी, उन्हीं के सांसद के ऊपर लग रहा था यौन शोषण का आरोप, एक भी कार्रवाई उनके ऊपर नहीं की जाती है। तो इससे साफ जाहिर होता है कि आरएसएस की पाठशालाओं में बलात्कारी, दुराचारी, व्यभिचारी, भ्रष्टाचारी, देशद्रोही पैदा होते हैं। ये तीनों लोगों को एसएसपी बनारस की हैसियत नहीं है, वहां किसी एसएचओ की हैसियत नहीं, किसी थानाध्यक्ष की हैसियत नहीं है, किसी सीओ की हैसियत नहीं है कि इनको गिरफ्तार कर लिया होता। न्यायालय गिरफ्तार होने के बाद जब इनके काम पूरे हो गए, यूज एंड थ्रो की स्थिति में आ गए। जिन बलात्कारियों के संपर्क में देश का प्रधानमंत्री हो, जिन बलात्कारियों के संपर्क में उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री हो, जिन बलात्कारियों के संपर्क में देश की महिला बाल विकास मंत्री हो, श्रीमती स्मृति ईरानी हो, भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा हो, उनके ऊपर एसएसपी को नौकरी करनी है या नहीं? बनारस पुलिस ने इनको जांच पड़ताल के लिए जो अपील दी जाती है, पुलिस कस्टडी नहीं मांगी। चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में इनकी जमानत भी हो जाएगी, ये स्वतंत्र होकर फिर दोबारा बलात्कार करेंगे। देश की जनता, मैं उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक जी या उत्तर प्रदेश के तमाम मंत्री विधायक जो भाजपा के हैं, उनसे पूछना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश के डीजीपी से पूछना चाहता हूं, चीफ सेक्रेटरी से पूछना चाहता हूं, तमाम ब्यूरोक्रेटों से पूछना चाहता हूं, भाजपा के वो उन नेताओं से पूछना चाहता हूं जो परिवारदार हैं कि अगर तुम्हारी बहू बेटियों के साथ तुम्हारे ही दल के लोग बलात्कार करते तो उनके साथ आप क्या व्यवहार करते?
और सवाल ये भी उठ रहा है कि जो प्रधानमंत्री है उनकी ना कोई परिवार है, तो ये परिवार और महिला का दुख कहाँ से समझेंगे?
देखिए, आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जिस मंदिर का ये उद्घाटन करने जा रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा करवाने जा रहे हैं, जिस मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने माता जानकी का अपहरण करने वाले रावण, पंडित रावण ब्रह्मा के सृष्टि में उतना प्रतापी, उतना बड़ा विद्वान राजा पैदा नहीं हुआ। पूरी लंका को तहस नहस कर डाला। क्या बलात्कारियों के सरगना, व्यभिचारियों के सरगना माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास MODI के द्वारा स्थापित की जा रही मूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा, उसमें प्रभु राम की आत्मा बसेगी नहीं बसेगी। अब मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि ऐसा आदमी अगर मंदिर का या मूर्ति का अनावरण करता है तो पूरी अयोध्या को धंस जाना चाहिए।
और साथ ही साथ सवाल ये भी उठ रहा है कि जो भी ये मामले सामने आते हैं इसमें भाजपा सरकार से ही कोई ना कोई कनेक्शन होता है। बृजभूषण शरण सिंह को ही देख लीजिए, यौन उत्पीड़न का मामला था उनमें, और अब ये जो जो तीन ये आरोपी हैं ये IT cell में काम करते थे।
आप बताइए, हाथरस का कांड हुआ, रातों रात पुलिस जलवा दी। उन्नाव कांड हुआ, इन्हीं का विधायक आज भी जेल में है।
इस देश की मरी हुई सोई हुई जनता, इस देश के नागरिक को चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। आज उसकी बेटी के साथ हुआ, कल तुम्हारी बेटियों के साथ ही भाजपाई, यही आरएसएस वाले बलात्कार करेंगे। ए हिंदुस्तान की मरी हुई जनता, तुम ध्यान से सुनोगे, देखोगे, कायरों तुम कुछ नहीं कर पाओगे।
आप जनता को ऐसा क्यों बोल रहे कि हिंदुस्तान की मरी हुई जनता?
अरे सब बलात्कारियों को गोली मार देनी चाहिए और जनता खुद इनका वध करे, चाहे किसी की औलाद हो।
हाँ। हम्म। स- भाजपा सरकार इतने दावे वादे करती है महिलाओं की सुरक्षा में, लेकिन जमीनी हकीकत पे देखा जाए तो इस तरीके के मामले नजर आते हैं।
मैं ये पूछ रहा हूं कि इन्हीं के पार्टी में बलात्कारी क्यों दिखाई दे रहे हैं, व्यभिचारी भ्रष्टाचारी क्यों भरे हुए हैं? यानी इनके वहां अपराधियों की, अपराध की नर्सरी तैयार की जाती है भाजपा और आरएसएस में।
हम्म।
इससे देशवासियों को सचेत रहने की आवश्यकता है।
हम्म।
तो आपको पता है कि मेजर शैतान सिंह उन्नीस सौ बासठ में परमवीर चक्र मिला था, उनकी जहां पे समाधि बनी थी उस जगह को CHINA ने तहस नहस कर दिया और देश का प्रधानमंत्री मौन व्रत धारण किए हुए है। राष्ट्रभक्तों की पार्टी है कि देश के गद्दारों की पार्टी है ये?
हम्म।
और देश का ये ब्राह्मण समाज जो है नपुंसक बना हुआ देख रहा है।
और वही ये भी कहा जा रहा है कि ये जो आरोपी थे ये तो भाजपा के साथ कनेक्शन था इनका, लेकिन अगर वही CONGRESS के साथ कुछ कनेक्शन निकल जाता तो पूरी की पूरी सरकार ही निलंबित कर देते, ये जो भाजपा सरकार है, अ, CONGRESS सरकार है।
आप बताइए कि मरी हुई मध्य प्रदेश की जनता एक गरीब हिंदू के ऊपर भाजपाई कार्यकर्ता मुंह रहा था घल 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 घल, अब वहां 160 सीट दे दिया।
हम्म।
चीफ इलेक्शन कमिश्नर जहां मिले, इसका स्वागत इतने बढ़िया तरीके से देश की जनता को करना चाहिए कि हमें तो पता नहीं चलता कि हम वोट किसको दे रहे हैं।
हम्म।
वोट हम जिसको देना चाह रहे हैं उसको मिल ही नहीं रहा।
ऐसे तमाम मामले सामने आते हैं और वही जनता उसी सरकार को सत्ता पे बैठा देती है बार-बार।
इस जनता को जितना इस देश की गुलामी मानसिकता वाली जनता है, जितना ये सरकार शोषण करेगी, ये जनता उन्हीं का गुणगान करेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखा आप लोगों ने किस तरीके से चतुर्वेदी जी ने सभी चीज़ों पे बताया है कि किस तरीके से भाजपा सरकार के जो 10 साल से सत्ता में है उन्हीं की सरकार के उसमें महिलाओं के साथ किस तरीके का यौन उत्पीड़न करा जाता है, अ, शर्मनाक घटनाएं सामने आती है, लेकिन फिर भी सरकार एक्शन नहीं लेती है। मतलब एक हफ्ते बाद ही महिला ने, अ, जो आरोपी थी उसकी पहचान कर दी, लेकिन उसके बाद भी कार्रवाई नहीं की गई और अब चुनाव नज़दीक है तो 2 महीने बाद उनकी गिरफ्तारी की जाती है। इस पूरी बातचीत पर प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।